मोडल ससुरार में आई चार गवार बहू हॉल में बेठी मोना हेड़फोन लगाकर गाना सुन रही थी तभी डॉर्बेल बजता है लल्लू देख तो जरा कौन डॉर्बेल बजा रहा है आज कल के नोकरों के भाव बढ़ गये हैं एक बार में सुनते नहीं कौन जाहिर नौट अस्टॉप बजा रहे हैं मोना जैसे ही दरवाजा खुलती है उसके सामने चार बेटे चार लड़कियों के साथ तड़े होते हैं वेलकम हो माई तन तुम्हारी माने तुम्हें कितना मिस किया बेटा ये चारों गवाल लड़किया कौन है परनाम करते हैं अम्मा जी हम चार जाहिर गवार मेरी बहु बनना तो दूर मान को मेड बनने के लाइक भी नहीं हो। इन ओप मामी नीमो रूप लाल जो और और अंगुरी हम चार भाईयों का पत्नी और बनसल ख़दान की बहुए है। जुग जुग जीओ मेरे लाल लाल तुम्हारे मा के फैसले से मैं खुश ना हो मैं तो खुश हूँ। दिमाग खराप हो गया है तुम बाप बेटों का अगर इतनी ही पसंद है तुम्हें ये चारों तो खुद ही कर लो इन चारों गवारों का ग्रह परवैस। इसके बाद चारों गवार बहुएं घर परवैस करके घर के अंदर आ जाती है। अगली सुबा चारे बहुएं देशी अस्टाइल में खाना बनाकर ससुरार वालों को परोस्ती है। ती रुबाली गुशे में कहती है। ओ इस थीस अरे ओ मेरी गवार भावियों यह कैसा वाहियत खाना बनाया है। अंगूरी की टूटी उटी इंगली सुनकर मोना और रुबाली उसे देखती रह जाती है। तभी गवार बहु टसन कहती है। ता हुकुम आनंद जी खा गए ना जटका हमको भी इंगली साती है। पूरी चार कच्छा तक अंग्रेजी पड़े हैं। वो तो बस पांचमी में अटक गए। इन गवारों का मुह लगने का कोई फाइदा नहीं। अरे वो लालू। अरे उसको तो हम छुटी दे दिये। हम ऐसे के लिए अब घर के चार चार बहुएं के नोकर के कहें जरूरत नहीं है। बीना गुशे में उठकर वहां से चली जाती है। वहीं कई दिन गुजर जाने के बाद गवार बहु अपने मोडल ससुरार में एजेस्ट नहीं कर पाती है। तभी एक दिन मोना को अपनी मोडल चहेली डिमपल का फोन आता है। मोना तु बड़ी छुपे रिष्टे निकाली घर में ही चार-चार बहु आ गई और तुमने रिषे फर पाटी भी नहीं दी। वो सब एक कुछ इतना जल्दी में हो गया कि बताने का मोका भी नहीं मिला। जल्दी पेशन पाटी रखने वाली हूं अच्छा फोन करती हूं। ऐसा कहकर मोना तपाक से फोन कार देती है। क्या हुआ भागवान मून ठीक नहीं है क्या। अरे क्या खास मूड ठीक होगा। पूरी सोसाठी को पता चल गया कि हमारे घर बहुएं आई है। सब पाटी मांग रही है। अरे तो रखलो ना पाटी। फिर मोना अपनी चार गवार बहुँओं को मोडल गाउन देखर कहती है। कान खोल कर सुनो मेरी गवार बहुँ। आज मैंने रिपेस्टन पाटी रखी है। तुम्हें एक गाउन पहनना है। गलती से भी छे मीटर की साड़ी मत लपेट लेना। अरे हाँ अच्छे से मेकप कर लेना समझी। जी समझ गए हैं अम्मा जी। चारगवार बहुएं मोना का दिया हुआ गाउन पहन लेती है। और जैसे तैसे मेकप लपेट लेती है। जिससे वह बहुत भद्दा दिखने लगती है। अरे अंकूरी नीमू रूपा दुखंदार मा जी को ठक दिया है। ये गाउन गाउन तो फटा चिटा है। अगर हम ये सब नहीं पहनते तो मा जी उससा हो जाती। जो मेरे दिमाग में फास्ट फोरवर्ट में एक आइडिया आया है। क्यों ना हम चारों एक एक चादर लपेट ले। कहां रह गई तुम्हारी बहुएं। अरे आती होगी। चार गवार बहुएं सादर ओड का पाटी में आती है। अभी डिमपल मुना का मजग बनाते हुए कहती है। ओ ना अरे कहां से उठा लाई। इन नमूनों को ये तेरे अस्टेंडर से जरा भी मेच नहीं हो रही है। मैं तो इन जेसी को अपने घर में इतना होकर भी नहीं रखूं। एनिवे हम चलते हैं। महमानों के जाने के बाद रुबीना कहती है। देखा मा जी हाँ जी इन चारों गवार पंक्ति के कारन हाई का सोसाइटी में हमारा मजाग बन गया। जी हम चारों ने एसा भी क्या गजब ढ़ा दिया। चुप एकदम करो। तुम जोडों की गवार भासा मेरे कान में चुब रही है। ये आज तुम हर एक कारन हमारा थमासा बना गया। उना रुबीने घंटों तक बेचारी बहुओं को भर भर कर खोरी खोटी सुनाई। ऐसे ही वक्त बित्ता गया फिर एक दिन। रुपा निम्बू अंगूरी और कहा मेरी गवार अब हो। मैं आई डुकिंग माजी। अंदर आजाओ ये लो पैसे और जाकर बजार से फल सबजी खरीद लाओ। इसके बाद चारों गवार बहुएं फल सबजी खरीद लेती है। गहर आते वक्त उन्हें रास्ते में ही गाय देखती है। चारों बहुएं उसे गाय को घर ले आती है। आ गई तुम चारों गोड। अब ये गाय किस लिए लेकर आई। माजी ये दुधारूं गय है। इसे घर में रख लीजीए। हम सभी फायदे में रहेंगे। रोज इसे गाय का दूद होकर चाय मतन घी मिलाकर तो उसकी कगड़ी जैसी कलाई हठी कठी हो जाएगी। और तो बहू और माजी गोरी के ही से आपके जाडू जैसे बाल भी एकदम टन टनाटन हो जाएगी। ओ गोड क्या करूं मैं इन जाहिलों का मुझसे तुम चारों की गवार पंक्ति जहली नहीं जाती। और तुम यह गाय ले आई इसे जहां से लाई हो वहीं छोड़ाओ। चार गवार बहुएं उसे गाय को सोसाइटी के गाड़न में चरने के लिए छोड़ देती है। और अगले दिन सुबा उसका गोबर इखटा करके घर में ले आती है। चलो बहन आज अपनी सस्रार को गोमिया के गोबर से अच्छे से लिप पोत देते हैं। चारो गवार बहुएं घर का हर समान फी, जेसी, दिवार, फर्स, माइको, मिक्सी, वांट्सिंग मसीन और हर समान को गोबर से लिप देती है। तभी गोबर की बदबू से मोडल ससुरार वाले की निन्द चुट जाती है। और सभी अपने कमरे से बाहा निकल के आती है। ओ गोड बस यही देखना बाखी दा गया था। क्यों मेरी गवार यह सब। क्यों मेरी